हेलो दोस्तों, आज 15 December 2021 के Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में टाइम मैगजीन के पर्सन ऑफ the year 2021 कौन बने? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी एलोन मस्क। तो टाइम मैगजीन जो कि एक अमेरिकन न्यूज़ मैगजीन है एंड इस टाइम मैगजीन के पर्सन ऑफ the year 2021 बने हैं Elon Musk. And Elon Musk जो कि फाउंडर एंड सीईओ है स्पेस एक्स के एंड सीईओ है टेस्ला के, ठीक है। एंड एलोन मस्क जो कि दुनिया का रिचेस्ट पर्सन है। वहीं पे टाइम मैगजीन के 2021 एथलीट ऑफ the year बने हैं साइमन बिलेस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बीपीसीएल ने हरित हाइड्रोजन उत्पादन यानी कि ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ कोलैबोरेशन किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी बार्क के साथ। तो रिसेंटली अल्कलाइन इलेक्ट्रोलाइजर टेक्नोलॉजी यानी कि इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए किया जाता है। तो इस ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए बीपीसीएल यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने बार्क यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के साथ हाथ मिलाया है। तो अभी प्रेजेंट टाइम जो इंडिया में इलेक्ट्रोलाइज़र प्लांट जिसको इंपोर्ट किया जाता है बाहर देश से, एंड इस इनिशिएटिव से भारत के रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट को अचीव करने में मदद मिलेगा, जिसके कारण ग्रीन हाउस गैसेस के इमिशन कम किया जा सकेगा, ठीक है। तो ग्रीन हाइड्रोजन मतलब इसको जान लेते हैं। तो वाटर आपको पता होगा जो कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से बना होता है। अगर इसको हम इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं यानी फिर यानी कि इसका इलेक्ट्रोलाइसिस किया जाता है, और इस इलेक्ट्रिक करंट का इस्तेमाल अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी से करते हैं जैसे कि विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, तब जो वाटर से हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन स्प्लिट होता है यानी कि अलग हो जाते हैं, तो इस हाइड्रोजन को कहा जाता है ग्रीन हाइड्रोजन। तो याद रखिएगा जो हम इलेक्ट्रिक मतलब इलेक्ट्रिक करंट इस्तेमाल करेंगे वो रिन्यूएबल एनर्जी से होना चाहिए, तब जो हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा उसको हम ग्रीन हाइड्रोजन कहेंगे। तो ग्रीन ग्रीन हाइड्रोजन का कहाँ पे इस्तेमाल किया जा सकता है? तो इसको इंडस्ट्री में मतलब इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट को बनाने के लिए, जैसे कि डीजल हो गया, किरोसिन हो गया, ठीक है। एंड इसका इस्तेमाल फ्यूल सेल के लिए किया जा सकता है, मतलब फ्यूल सेल के साथ किया जा सकता है टू जनरेट पावर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में क्यूबा के नए राजदूत कौन बने? Who became the new ambassador of Cuba to India? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी एलेजांद्रो सिमांकस मरीन। तो आपको क्यूबा मैप में यहाँ पे मिल जाएगा, जिसकी कैपिटल है हवाना एंड करेंसी है पेसो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने supersonic missile assisted torpedo system कहाँ से लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी व्हीलर आइलैंड से। तो supersonic missile assisted release of torpedo यानी कि स्मार्ट, इसको सक्सेसफुली लॉन्च करा गया है डीआरडीओ के द्वारा। और इसको कहाँ से लॉन्च करा गया है? तो व्हीलर आइलैंड से। तो व्हीलर आइलैंड जिसको अभी एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड के नाम से जाना जाता है और ये उड़ीसा में स्थित है। तो इस सुपरसोनिक मिसाइल को डेवलप करा है डीआरडीओ ने फॉर इंडियन नेवी।
तो टॉर्पीडो होता क्या है? ये एक सेल्फ प्रोपेल्ड वेपन्स होता है, यानी कि स्वचालित हथियार, जो कि अंडर वाटर ट्रेवल करके वहाँ के टारगेट को हिट कर सकता है, जैसे कि सबमरीन को हिट कर सकता है। एंड इसको वाटर सरफेस के ऊपर या फिर वाटर सरफेस के अंदर से लॉन्च किया जा सकता है। तो वेपन्स को जान लेते हैं। तो एक होता है सबसोनिक मिसाइल, सब उसके बाद होता है सुपरसोनिक मिसाइल एंड तीसरा होता है हाइपरसोनिक मिसाइल। तो सबसोनिक मिसाइल जिसकी स्पीड साउंड की स्पीड से कम होती है उसको सबसोनिक मिसाइल कहते हैं। तो साउंड की स्पीड होती है 343 मीटर पर सेकेंड। वहीं पे सुपरसोनिक मिसाइल जिसकी स्पीड साउंड की स्पीड से आ, मतलब थोड़ा बहुत ज़्यादा होता है। एंड हाइपरसोनिक मिसाइल इसकी स्पीड साउंड की स्पीड से फाइव टाइम ज़्यादा होता है। तो डीआरडीओ की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. इसका फॉर्मेशन हुआ था 1958 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में एंड प्रेजेंट टाइम इसके चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शिकायतों के प्रबंधन के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म लोकपाल ऑनलाइन का उद्घाटन किसने किया? Who inaugurated the digital platform Lokpal online for the management of complaints? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी पिनाकी चंद्रा घोष। तो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Lokpal online for the management of complaints and इसको लॉन्च करा है पिनाकी चंद्रा घोष और ये प्रेजेंट टाइम चेयरमैन है लोकपाल के। तो इस लोकपाल लोकपाल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए कोई भी व्यक्ति ऑनलाइन करप्शन के खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, किस आईआईटी ने एक ऐसा किट विकसित किया है जो 90 मिनट में ओमिक्रॉन वेरिएंट का पता लगा सकता है? Which IIT developed a kit that can detect Omicron variant in 90 minutes? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी आईआईटी दिल्ली ने। तो एक टेस्ट किट जो कि 90 मिनट में ओमिक्रॉन वेरिएंट का पता लगा सकता है और इसको डेवलप करा है आईआईटी दिल्ली के Kusum school of biological science ने। तो ये ओमिक्रॉन जिसका नाम है B point one point one point five two nine and इसका नाम ओमिक्रॉन दिया है डब्ल्यू एच ओ ने और इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न में रखा गया है, ठीक है। और ये आ, मतलब ये वेरिएंट पहली बार साउथ अफ्रीका में डिटेक्ट किया गया था एंड इससे पहली मौत हुई है ब्रिटेन में। तो आईआईटी से रिलेटेड कुछ डेवलपमेंट को मतलब रिवीजन कर लेते हैं। तो इंडिया का पहला मोटराइज्ड व्हीलचेयर व्हीकल जो कि आईआईटी मद्रास ने बनाया है। इंडिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस जिसको डेवलप किया है आईआईटी मद्रास ने। ब्लॉक ट्रैक जो कि एक black blockchain based health care information system है, इसको डेवलप करा है आईआईटी मद्रास ने। इंडिया का पहला earthquake early warning mobile app जिसको लॉन्च किया आईआईटी रुड़की ने, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। एम बी टेक जो कि रियल टाइम टेम्परेचर को रिकॉर्ड कर सकता है, इसको डेवलप करा है आईआईटी रोपड़ ने पंजाब में।
वहीं पे फेक बूस्टर जो कि इम्पोस्टर यानी कि धोखेबाज को डिटेक्ट कर सकता है ड्यूरिंग वीडियो कॉन्फ्रेंस, इसको डेवलप करा है आईआईटी रोपड़ ने। अगला क्वेश्चन है, अबू रोबोकॉन 2022 निम्नलिखित में से किसके द्वारा होस्ट किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी दूरदर्शन के द्वारा। तो फिनाले ऑफ अबू रोबोकॉन 2022 जो कि एक रोबोट कंपटीशन है एंड इसको होस्ट करेंगे दूरदर्शन न्यू दिल्ली में एंड इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन यानी कि ए बी you. And इस दूरदर्शन रोबोकॉन 2022 का थीम होगा लगोरी, ठीक है, याद रखिएगा थीम है लगोरी। एंड वहीं पे अबू रोबोकॉन 2021 इसको होस्ट करा था चाइना ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे फ्रेंच आइलैंड टेरिटरी जिसका नाम है न्यू कैलेडोनिया कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर option B South Pacific Ocean में। तो न्यू कैलेडोनिया जो कि एक फ्रेंच आइलैंड टेरिटरी है और ये कहाँ पे स्थित है? तो साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशन में। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑस्ट्रेलिया के बगल में। एंड ये भी चर्चा में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली यहाँ पे रेफरेंडम यानी कि जनमत संग्रह हुआ था एंड यहाँ के वोटर्स ने फ्रांस के साथ ही रहने के लिए चुना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली की योगशाला कार्यक्रम यानी कि प्रोग्राम को किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी अरविंद केजरीवाल, दिल्ली की सीएम। तो दिल्ली की योगशाला प्रोग्राम जिसको लॉन्च करा है दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने एंड इसके ज़रिए मतलब free of cost yoga classes provide किया जाएगा दिल्ली के लोगों को। तो यह दिल्ली से रिलेटेड Current Affairs है, इसको रिवीजन कर लेते हैं। तो दिल्ली का भी प्रेजेंट टाइम लेफ्टिनेंट गवर्नर है अनिल बैजल, सीएम है अरविंद केजरीवाल। इंडिया का largest kidney dialysis hospital Delhi में खोला गया है। फेसलेस ट्रांसपोर्ट सर्विस इसको भी दिल्ली में शुरू शुरू किया गया है। इंडिया का पहला फास्ट टैग या फिर यूपीआई बेस्ड पार्किंग फैसिलिटी इसको लॉन्च किया गया है दिल्ली मेट्रो के द्वारा दिल्ली में। वहीं पे जहां वोट वहां कैंपेन वैक्सीनेशन इसको दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था। Switch Delhi campaign to promote electric vehicle इसको भी दिल्ली में लॉन्च किया गया है। मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा स्कीम इसको भी दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वर्णिम विजय पर्व का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए राजनाथ सिंह ने। तो स्वर्णिम विजय पर्व इसको इंडिया के 1917 वार के historic victory and Indo Bangladesh friendship के 50 साल पूरे होने के याद में मनाया जा रहा है। एंड इसका उद्घाटन करा है राजनाथ सिंह जो कि इंडिया के डिफेंस डिफेंस मिनिस्टर है। और इस इवेंट में भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat के प्री रिकॉर्डेड मैसेज को प्ले किया गया था स्वर्णिम विजय पर्व के इवेंट में, ठीक है। तो chief of defence staff Bipin Rawat हाल ही में इनका हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन हो गया था तमिलनाडु में। एंड इस हेलीकॉप्टर का नाम था एम आई सेवेंटीन we और इसको बिल्ड करा था रसिया ने।
अगला क्वेश्चन है, हर साल राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस यानी कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी 14 दिसंबर को। तो नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे हर साल 14 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और इसको सेलिब्रेट करते हैं to raise awareness about the importance of energy conservation and इस आ, मतलब इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है एनर्जी इफिशिएंसी ब्यूरो के द्वारा। तो रिसेंटली मतलब 8 से 14 दिसंबर 2021 के बीच एनर्जी कंजर्वेशन वीक सेलिब्रेट किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा। तो याद रखिएगा एनर्जी कंजर्वेशन वीक इसको 8 से 14 दिसंबर के बीच सेलिब्रेट किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा। तो एनर्जी इफिशिएंसी ब्यूरो यानी कि बीईई ये एक गवर्नमेंट का एजेंसी है और इसका फॉर्मेशन हुआ था 2002 में under the energy conservation act of 2001, ठीक है। और ये आते हैं अंडर मिनिस्ट्री ऑफ पावर के एंड इसका फंक्शन है to develop programme which help to increase the conservation and efficient use of energy in India. अगला क्वेश्चन है, अलोन इन द क्राउड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर option C both A and B यानी कि डॉक्टर समीर पारिख एंड कम्मा छिब्बर ने इन पुस्तक को लिखा है जिसका नाम है अलोन इन द क्राउड।